नमस्कार, स्वागत है आपका खबरदार में। आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी गंडवाल। खबरदार में हम आपको उन हीरो हिंदुस्तानियों से मिलवाने जा रहे हैं जिनका नाम ही नहीं बल्कि जिनका काम बड़ा है, जो गुमनाम रहकर भी ऐसा काम कर रहे हैं जिसके बारे में देश के ज्यादातर लोग जानते भी नहीं होंगे। लेकिन इस बार देश के चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्मश्री की लिस्ट में एक सौ अठारह ऐसे साधारण लोगों को चुना गया है जिनके काम असाधारण हैं, अद्भुत हैं, बेमिसाल हैं और उन्हीं हस्तियों से उनके कामों का जिक्र अब हम आपके साथ करेंगे, क्योंकि पद्म पुरस्कारों का, पद्म सम्मानों का ऐलान हो चुका है। एक सौ अठारह ऐसी हस्तियां हैं जिन्हें चुना गया है पद्मश्री के लिए, लेकिन सात हस्तियां ऐसी जिन्हें पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। जॉर्ज फर्नांडिस, अरुण जेटली, सुषमा स्वराज मरणोपरांत इन्हें पद्म विभूषण से नवाजा जाएगा। मुक्केबाज मैरी कॉम भी इनमें शामिल हैं जिन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया जाएगा। पद्म सम्मानों का ऐलान हो गया और कुल मिलाकर सात पद्म विभूषण दिए जाएंगे, सोलह पद्म भूषण और एक सौ अठारह पद्मश्री पुरस्कारों का ऐलान हुआ है। लेकिन इनमें राजनीति की दुनिया से ये बड़े नाम, जिसमें बिहार से जॉर्ज फर्नांडिस जिन्हें मरणोपरांत पद्म विभूषण से नवाजा जाएगा, तो अरुण जेटली उन्हें भी मरणोपरांत पद्म भूषण से नवाजा जाएगा, सुषमा स्वराज, इसके अलावा boxer Mary Kom, Shri Anirudh Jagannath G C S K, उन्हें भी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। हमारे साथ इस वक्त पीवी सिंधु मौजूद हैं जिन्हें पद्म भूषण अवार्ड सम्मान से इस बार नवाजा नवाजा जाएगा। अब पीवी सिंधु, सबसे पहले तो आपको aaj tak की पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। पद्म पुरस्कारों का ऐलान हुआ और पद्म भूषण से इस बार आपको भी नवाजा जा रहा है।
Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. <laughs>
जैसे ये खबर आपको मिली, पहला रिएक्शन क्या था?
बहुत खुश लग रहा है ऑब्वियसली, क्योंकि मैंने you know I have been considered for Padma Bhushan, which is one of the highest awards of the country, and I'm very very thankful and uh, my gratitude to the Ministry of Sports and Badminton Association और um, C Ms of A P and Telangana, क्योंकि uh, बहुत सपोर्ट दिया and I'm very very thankful. बहुत um, खुश हूँ कि uh, मुझे uh, पद्म भूषण मिला।
There are so many feathers in your cap P V Sindhu. ऐसे बहुत सारे uh, कामयाबियों को आप पहले ही इंटरनेशनली भी अपने नाम के साथ जोड़ चुकी हैं, लेकिन आज जब उस लिस्ट में पद्म विभूषण का नाम, पद्म भूषण का नाम भी है, आ, कितनी बड़ी ये उपलब्धि, कितना बड़ा ये पुरस्कार, ये रिकग्निशन आपके लिए?
Yeah.
Well, definitely a lot, क्योंकि um, you know, like these awards uh, gives a lot of um, encouragement and um, I think many more to come क्योंकि um, you know, it is one of the highest awards of the country, so it's very, very proud moment for me.
I am sure कि अभी जैसे ही इसकी घोषणा हुई है उसके बाद से लगातार फ़ोन कॉल्स भी आपके पास आ रहे होंगे। सबसे पहले किसने विश किया, फैमिली का किस तरह का रिएक्शन था?
फैमिली uh, ऑब्वियसली मेरे पापा मेरे साथ थे और बहुत खुश थे. उसके बाद मेरा मम्मी विश किया एंड
आपको चॉकलेट्स खिलाई अभी या नहीं खिलाई?
not अभी अभी तक कुछ नहीं, अभी मे बी शायद होगा, <laughs> but I am really very happy.
जी, बहुत बहुत शुक्रिया पीवी सिंधु आपका हमसे बात करने के लिए, और एक बार फिर से आपको aaj tak की पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत बधाई।
Thank you, thank you.
और एक बार फिर आपको ये बता दें कि पद्म विभूषण में सात हस्तियों को इस सम्मान से नवाजा जा रहा है, तो पद्म भूषण में सोलह हस्तियां शामिल हैं और एक सौ अठारह को पद्मश्री के लिए चुना गया है। जॉर्ज फर्नांडिस, अरुण जेटली, सुषमा स्वराज, इन्हें मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा रहा है। तो वहीं sir Anerood Jugnauth, M C Mary Kom, Channulal Mishra और श्री विश्वेश सिस्टा स्वामी जी जो हैं उन्हें भी इसके अलावा पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा रहा है। बीते साल ही सुषमा स्वराज, अरुण जेटली इस दुनिया को अलविदा कह गए, लेकिन उनके राजनीति की दुनिया में जो उनका योगदान रहा, पब्लिक लाइफ में जो उनका योगदान रहा, उसके मद्देनजर भारत रत्न के बाद जो सबसे बड़ा पुरस्कार है देश में पद्म विभूषण, उससे सम्मानित किया जा रहा है। जॉर्ज फर्नांडिस का नाम भी इसमें शामिल। और आइए अब आपको अगर पद्म भूषण सम्मानों में जिन हस्तियों के नाम है, सोलह ऐसी हस्तियां हैं जिन्हें सरकार इस बार पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित कर रही है, उसमें मुजफ्फर बेग साहब, इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया जा रहा है, पी डी पी के नेता हैं आप। इसके अलावा जो लिस्ट इस वक्त हमारे पास मौजूद है उसमें श्री एम मुमताज अली, श्री सैयद मुजम्मम अली, उन्हें भी हालांकि मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया जा रहा है। इसके अलावा श्री अजॉय चक्रवर्ती, कंगना रनौत को पद्मश्री से सम्मानित किया जा रहा है। कुल एक सौ अठारह हस्तियां हैं जिनमें कंगना रनौत शामिल हैं। फिल्म निर्माता करण जौहर को भी पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है। एकता कपूर और अदनान समी, ये भी पद्मश्री पाने वालों की लिस्ट में इनके नाम भी शामिल हैं। तो कला क्षेत्र से जिन हस्तियों को चुना गया है, सिनेमा, कला, उनमें अदनान समी, एकता कपूर, कंगना रनौत, करण जौहर, कुल मिलाकर ये एक सौ अठारह हस्तियां जो पद्मश्री से इस बार सम्मानित की जाएंगी। पद्म पुरस्कारों का अभी ये अनाउंसमेंट हुआ है, ये उसकी घोषणा हुई है, इसके बाद ये पुरस्कार वितरित भी किए जाएंगे। लेकिन गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म पुरस्कारों का ऐलान हुआ है। एक सौ अठारह हस्तियां ऐसी हैं जिन्हें पद्मश्री पुरस्कारों के लिए चुना गया है।
और इन्हीं एक सौ अठारह नामों में ऐसे नाम भी शामिल हैं जो गुमनाम रहकर काम करते रहे हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, और ये अपने आप में उनके कार्य का, उनके योगदान का भी सम्मान, जो सार्वजनिक जीवन में उन्होंने योगदान दिया है, चाहे गरीबी को लेकर, शिक्षा को लेकर, पर्यावरण को लेकर काम करने वाले ऐसे कई नाम उनमें शामिल हैं।